Hello guys, my name is Gautam Singh and welcome to my channel Believers Academy. So friends, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने को जा रहे हैं जिसका नाम है refraction of light. तो refraction of light, जैसे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट एक फिनोमिना ऑफ लाइट होता है, वैसे refraction of light भी एक फिनोमिना ऑफ लाइट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से refraction का। तो refraction का डेफिनेशन है कि the change in properties of light, the change in properties of light when light moves from one medium to other medium is called refraction of light. समझ रहे हैं? मोस्ट ऑफ the book में ये डेफिनेशन दिया है कि the bending of light rays is called refraction of light, लेकिन उसमें स्लाइड जो है गलतियां दी हुई है, क्योंकि लाइट जब सीधा सीधा जाता है तो उसमें कोई refraction नहीं होता, मतलब बेंडिंग नहीं होता, लेकिन अभी भी refraction of light होता है। तो refraction of light का जो करेक्ट डेफिनेशन है वो ये है कि when light moves from one medium to other medium, its property changes. This phenomena is called refraction of light. समझ रहे हैं? तो देखिए refraction के कारण क्या क्या होता है। तो पहला पॉइंट है कि when angle of incidence is greater than 0 degree and less than 90 degree, then light deviates its path. इसका मतलब है लाइट जो है अपने पाथ से बेंड हो जाता है। तो देखिए क्या होता है, देखिए ये नॉर्मल है, ये मीडियम 1 है और ये मीडियम 2 है। ये नॉर्मल एक इमेजिनरी ऐसा लाइन, ये है इंसिडेंट रे, ये है एंगल ऑफ इंसिडेंट रे, ये है रिफ्रैक्टेड रे। तो लाइट हो सकता है कि नॉर्मल के तरफ भी बेंड हो जाए, केस नंबर 1। और केस 2 ये भी हो सकता है कि जो लाइट है वो नॉर्मल से अवे बेंड हो जाए। दिख रहा है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये इंसिडेंट रे और ये रिफ्रैक्टेड रे और ये एंगल ऑफ refraction. वैसे ये एंगल ऑफ इंसिडेंस रे, ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्रैक्टेड रे है और ये एंगल ऑफ refraction हो गया। समझ में आया? ये केस 2 हो गया। तो पहला पॉइंट आपको समझ में आ रहा है कि अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस 0 से बड़ा है और 90 से कम है, उस केस में जो लाइट है वो बेंड होता है। मतलब या तो वो नॉर्मल के तरफ जाएगा जैसे इस केस में देख रहे हैं, या तो वो नॉर्मल से दूर जाएगा, है ना। लाइट को जाना था इस तरफ, चले गया इस तरफ, लाइट को जाना था इस तरफ, चले गया इस तरफ। पहला पॉइंट क्लियर है। सेकेंड पॉइंट refraction में क्या होता है, देखिए कि if light is incident normally, if light is incident normally then it follows its original path, मतलब it does not deviate, it does not bend. Okay, तो ये मीडियम 1 है, ये मीडियम 2 है, है ना। इधर वाटर होगा, ये एयर होगा। अगर लाइट सीधा सीधा है, नॉर्मली गिरे, तो उस केस में एंगल आई बराबर एंगल are बराबर 0 होता है और लाइट सीधे सीधे चले जाता है। लेकिन इस केस में भी कुछ प्रॉपर्टीज चेंज होती है लाइट की, इसीलिए ये केस भी refraction का है। तो तीन ही केस refraction में होती है, लाइट सीधा सीधा जा सकता है, लाइट normal के तरफ बेंड हो सकता है, लाइट normal से अवे बेंड हो सकता है। समझ में आ रहा है? तो ये सारी चीज तो आपको दिख रही है। कुछ ऐसी भी फिजिकल प्रॉपर्टी है जो दिखती नहीं है लेकिन चेंज होती है, जैसे speed of light, frequency, wavelength. तो उनकी बात करते हैं। तो जब भी refraction होता है, जब भी refraction होता है, जो वेवलेंथ होता है वो चेंजेस, मतलब वो चेंज होता है। एक मीडियम से जब दूसरे मीडियम में जाएंगे तो वेवलेंथ चेंज हो जाएगा। जो फ्रीक्वेंसी होता है लाइट का does not changes, and also जो स्पीड ऑफ लाइट होती है वो भी क्या हो जाता है आपका, चेंज हो जाता है, है ना। तो आपको पता है कि स्पीड ऑफ लाइट बराबर लैम्डा टाइम फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी तो सेम है लेकिन वेवलेंथ चेंज होने से स्पीड ऑफ लाइट भी चेंज हो जाता है। तो एकदम याद रखना आपको कि जब भी लाइट का refraction हो उसका वेवलेंथ चेंज हो जाता है, उसकी स्पीड चेंज हो जाती है, लेकिन उसका फ्रीक्वेंसी हमेशा सेम रहता है। तो refraction क्लियर है। refraction एक फिनोमिना ऑफ लाइट होता है और refraction एक्चुअली में होता क्या है कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो उसकी कुछ प्रॉपर्टीज चेंज होती है, इसी को refraction बोलते हैं। और refraction के तीन ही केसेस होते हैं, लाइट सीधे सीधे जा सकता है, लाइट normal के तरफ जा सकता है, लाइट normal से अवे जा सकता है। समझ में आ रहा है? और ये तीनों प्रॉपर्टी जो लाइट की होती है उसमें frequency remain unchanged but wavelength and speed of light changes. तो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में, तो वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जरूर देखिए और हमारे क्लासेस के साथ बने रहिए। Thank you.